जलिस्की की मिसाइल का जवाब आटम बम पुतिन के वार्ट राट में फसा सूपर पावर वाशिंटन को दहलाएगा पुतिन का मिसाइल मैन यॉरप में अमेरिका से छल नेटों की जमीन खिसकी रूस ने आरपार की जंक शुरू कर दी है यॉक्रेन के कैई शहर आतिशी अगनिबान की मार जहल रहे है उडेसा में पुतिन की कलस्टर वार हेट के सीरियल धमा के शुरू हो चुके है कलस्टर वार हेट से लेस मिसाइलों की मार के साथ यूक्रेन के उडेसा में शाहिद और कामीकेस से बारूदी रॉकेट की बौचाड हो रही है रूस ने यूक्रेन के जापरिजिया को KH-59 गाइड़ेट मिसाइल से दहलाया है जापरिजिया और उडेसा में बरस रहा बारूद रूस के क्राइमिया से शुरू हुए हमले के आगे कुछ भी नहीं क्राइमिया से पुतेन आर्मी इसकंदर मिसाइलों को अदा दुन दाग रही है रूस के आकरमन में आई तेजी की वज़े भी बहानक है युक्रेन डिफेंस फोसेस ने रूसी हमले की जो डिटेल दी है उसके मताबिक युक्रेन के रक्षबलों जिसमें विमान रोधी मिसाइल इकाईयां मुबाइल फायर ग्रुप और एलेक्ट्रोनिक युद्ध शामिल है रूसी के एच 59 मिसाइल और दस हमलावर ड्रोन को मार गिराने में कामियावी हासिल की है यह हमले निप्रो पेट्रोस्क, सुमी, उलतावा और माईकोलाई विलाके में एर डिफेंस सिस्टम से नाकाम किये गए है 14 सितंबर की शाम से रूस के हमले में तूफानी तेजी आई है इन हमलों में युक्रेन ने दावा किया है कि रूस ने प्रतिबंदित हत्यारों का इस्तिमाल कर आम नागरिकों की जान ली है ओडेसा में रूसी अटाक में एक नविवाही जोड़े की मौत की जानकारी भी युक्रेन ने दी है रूस के मिसाइल हमले में ओडेसा की बहुमंजिला इमारतों में बने दफ्तर तबाह हुए है ओडेसा मिलिटरी चीफ ओले कीपर ने दावा किया है कि रूस ने ओडेसा के बहरी इलाकों में ऐसी मिसाइले दागी है जिन में क्लस्टर वारहेट का इस्तिमाल हुआ है क्लस्टर वारहेट ऐसा हतियार है जिसके एक वार से कैई धमाके किये जाते है असल में क्लस्टर बम लॉंच होने के बाद धमाके से पहले कैई छोटे बमों में बदल कर तबाही मचाता है रूस युद्ध में पश्चिमी देशों के हत्यारों के इस्तिमाल से भड़का हुआ है युक्रेन की बदत कर रहे अमेरिका और पश्चिमी देशों को क्लियर मेसेज देने के लिए पुतिन ने हमले की धार तेज कर दी है हालक इसके बाद जूद भी फ्रेट को हत्यारों को सप्लाई जारी है स्विडन ने युक्रेन को CB90 बैटलशिप की नई खेप भेजी है कॉमबैट बोर्ट 90 हाई स्पीड एमफीबियस लैंडिंग क्राफ्ट है यह 18 पैराटूपर्स को पूरे गेर में ले जाने की शमता रखता है और साड़े चार तन तक का पेलोड ले जा सकता है CB90 तीन बड़े कैलिबर ब्राउनिंग M2HB मशीन गन से लैस है इसके अलावा 40 mm MK19 आटोमाटिक ग्रिनेड लॉंचर भी इसमें लगाया जा सकता है रिमोट कंट्रोल बैटलशिप 360 डिग्री में हमला करने की ताकत रखती है इस बैटलशिप का इस्तिमाल तो ही जलशेत्रों में खनन और दुश्मन की निगरानी के लिए भी किया जाता है गाला सागर में ये बैटलशिप रूसी नेवी हमले का मुकाबला करेगी युकरेन को मिल रहे घातक हत्यारों ने रूस की टेंक्शन बढ़ा रखी है जिसे रोकने के लिए प्रेजिडेंट पुतिन ने बहुत ध्यानक वार्निंग भी दी है फूफिया सूत्रों ने दावा किया है कि वार जोन में जलन्स की सेना लॉंग रेंज विसाइल के हमले बंद नहीं करती है तो बहुत जल्द परमाणू धमा का भी मुमकिन है इसी टेंशन को लेकर अमेरिका और बिटेन में मारतन मीटिंग का दौर भी चला है बिटेन की प्रधानमंत्री की स्ट्रामर और अमेरिकी राष्टपती जो बाइडन ने वाशिंग्टन में रूस युक्रेन युद पर लंबी बैटक की है जिसमें दोनों लीडर ने युक्रेन को लौंग रेंज मिसाइल के हमले पर ब्रेक लगाने के लिए मनाने का प्लैन बनाया है बाइडन स्टार्मर मीटिंग में युक्रेन को लंबी दूरी की अमेरिकी ATSC MS और बिटेश स्ट्रॉम शाडो मिसाइलों के इस्तिमाल की मनजूरी देने पर गहन चर्चा हुई है मीटिंग के बीच प्रेजिडेंट बाइडन ने युद्ध में रूस की हार की भविश्वानी भी कर दी क्योंकि उक्रेन लंबे समय से अमेरिका और बिटेन से लंबी दूरी तक हमला करने वाले हत्यारों का इस्तिमाल करने की इजाज़त मांग रहा है युक्रेन को लंबी दूरी के मिसाइले इस्तिमाल की इजाज़त भी दी गई है लेकिन सिर्फ दुश्मनों के खिलाफ अपनी ही सीमा के भीतार बाइडन मानते हैं कि लॉंग रेंज मिसाइल वार में एक गेम चेंजर साबित हो सकती है आला कि सूपर पावर अमेरिका को अंदाजा नहीं कि उसके हत्यारों के जबाब में जो होगा वो पूरी दुनिया के लिए मुसीवत से कम नहीं पुतिन पहले ही साफ कर चुके हैं कि अगर युक्रेन ने लॉंग रेंज मिसाइल से हमले किये तो तैम आना जाएगा कि हमला पश्चिमी देशों और अमेरिका ने किया है इस हमले के जवाब में रूस न्यूक्लियर धमाके करने से नहीं रुकेगा पुतिन जो कहते हैं वो करते हैं इसे युक्रेन की बरबादी साबित करती है अगर बिटेन और अमेरिका ने लंबी दूरी की मिसाइल अटैक को ग्रीन सिगनल दिया तो रूस के परमानू गुदाम खुलेंगे रूस के आटम बमो की पावर पूरे यॉडर्प को बरबाद कर सकती है प्रेजिडेंट पुतिन न्यूक्लियर धमाके की धमकी इसलिए भी दे रहे है क्योंकि सोवियद संग के पतन के बाद से रूस ने कभी आटम बमो का टेस्ट नहीं किया है प्रेजिडेंट पुतिन अमेरिका और नेटो से सीधे टकराने का पूरा मन बना चुके हैं इसे हाल में की जा रही रूस की गुडबाजी से भी समझा जा सकता है रूस ने महायुद के लिए अपना खेमा बेहद मजबूत बना लिया है प्योंग यांग से आई ये तस्वीर देखिए उत्तर कुरिया के ताना शाह केम जॉंग उन से रूसी संग की सुरक्षा परिशत के सचिप सरगई शोईगू की मुलाकात हुई है इससे पहले प्रेजिडेंट पुतिन खुद केम जॉंग से मिलने जा चुके है रूस ने किम के साथ इरान को भी अपने पाले मिलाकर अमेरिका की दुख-दुखी बढ़ा दी है पश्चिमी मीडिया में दावा किया जा रहा है कि रूस और इरान में नुकलियर डील हो चुकी है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इरान और रूस में सीक्रिट अटमी डील हुई है जिसके तहत रूस इरान को नुकलियर प्रोग्राम की तकनीक साजा करेगा इसके एवज में इरान रूस को लॉंग रेंज मिसाइल से मदद पहुचाएगा फिलहाल इरान से रूस को फतेह 360 मिसाइले मिल रही है किम जॉंग उन आटमी पावर रखते हैं इरान को रूस नुकलियर पावर से लैस कर अमेरिका और बिटेन के खलाब वार जोन में उतार सकते हैं पुतिन के इस वार प्लान से जेलन्सकी और पश्चीमी देशों के होश उड़े हुए है जबकि अमेरिका पुतिन को वार्निंग देना बंद नहीं कर रहा मतलब यह है कि कि अमेरिका पुतिन की धंकियों के आगे जुकेगा नहीं नेकिन युक्रेन को जंग में लगातार मदद पहुचा कर सूपर पावर नुकलियर वार को दावत भी दे रहा है पुरूस के पास दुनिया में सबसे ज्यादा आटम पब है पुरूस के आटमी मिसाइलों की मार सबसे भैबय है पुरूस की मिसाइलों की रेंज में अमेरिका का कोन अपकोन आता है पुतिन की हाइपरसॉनिक मिसाइलों का तोड किसी के पास नहीं है पुतिन केम जौंगुन और खामनेई की जुगलबंदी नेटोफ पोर्सिस पर बहुत भारी पर सकती है केम जौंगुन के पास जो हाइड्रोजन बॉम है जिसका धमाका इस धर्ती के लिए महाविनाशकारी माना जाता है ऐसे में युक्रेन लौंग रेन मिसाइलों से खुद को दूर रख कर ही सलामत रह सकता है प्रेजिडन पुतिन ने वैसे भी युदमेप किसी तरहा के नियम मानने से साफ इंकार कर दिया है